जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम अंकित सिन्हा है और Facets of UPSC में आपका स्वागत है। तो Themes एनसीईआरटी का डिस्कशन कर रहे हैं हम लोग और हम जिस चैप्टर की बात कर रहे हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, Peasants, Zamindar and the State. और लास्ट के वीडियो लेक्चर में हमने कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स को कवर किया था, जैसे पेशकश, परगना, और इसके अलावा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक देखी थी। यहाँ से दो बार क्वेश्चन सीडीएस में पूछा गया है और ये सब याद रख पाना मुश्किल होता है। तो जो भी मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट बताऊं या जो हाईलाइटेड पीडीएफ मैं शेयर करता हूं उन्हें आप शॉर्ट नोट में ज़रूर बना लें, because इससे आपको रिवीजन करने में काफ़ी आसानी मिलेगी और इन मुश्किल सवालों को जब आप ठीक करेंगे तो डेफिनेटली आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। तो अभी तक जितने वीडियोज़ हैं इस चैप्टर के और पिछले चैप्टर्स के, ये मैं आज ही प्लेलिस्ट में अपडेट कर दूंगा और इसका लिंक भी अपने Telegram Channel पे शेयर कर दूंगा। तो Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ पे रेगुलर बेसिस पे हम इंपॉर्टेंट चीज़ें भी शेयर करते हैं। सो now continue करते हैं। तो देखिए, हमने लास्ट के लेक्चर में इम्पोर्टेंटली यही समझा कि मुग़ल पीरियड के टाइम पे ट्राइबल लाइफ किस तरीके की थी। तो इसमें हमने कुछ टर्म्स को भी समझा, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, टर्म्स वगैरह से काफ़ी सारे सवाल पूछे जाते हैं। The spread of commercial agriculture was an important external factor that impinged on the lives of those who lived in the forest. तो देखिए, जंगलों में जो रहने वाले लोग थे मेनली, उनमें कमर्शियल एग्रीकल्चर के स्प्रेड के कारण ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर बना। और जो फॉरेस्ट प्रोडक्ट होते हैं जैसे हनी हो गया या वैक्स, गम, लेक, ये चीज़ें जो हैं, लेक वगैरह जिनसे चूड़ियाँ और बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती हैं, तो इन ये इन चीज़ों की बहुत ही ज़्यादा डिमांड थी। जैसे अगर लाख की ही बात करें, हिंदी में लाह लाख कहा जाता है, इनकी काफ़ी ज़्यादा डिमांड, अ, डिमांड थी और ये एक मेजर आइटम बन गया ओवरसीज़ एक्सपोर्ट का। तो ये एक्सपोर्ट वाली बात देखने को मिल रही है because कुछ, अ, जो इम्पोर्टेंट फॉरेस्ट प्रोड्यूस हैं जो कि बहुत ही कम मात्रा में देखने को मिलते हैं या केवल जंगलों में मिलते हैं, उन चीज़ों की काफ़ी ज़्यादा डिमांड थी। इसी तरीके से अगर हम एलिफेंट्स देखें तो इन्हें भी कैप्चर किया जाता था और बेचा जाता था। इसके अलावा जो ट्रेड थे इनमें उन कमोडिटीज़ की भी एक्सचेंज होती थी जिनमें बार्टर सिस्टम का प्रयोग था। तो बार्टर सिस्टम भी यहाँ पे देखने को मिलता है। अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि क्या बार्टर सिस्टम एग्जिस्ट करता था यानी मुगल पीरियड के टाइम पे और ट्राइबल लाइवलीहुड में, तो ऑब्वियसली एग्जिस्ट करता था। इसके अलावा अगर हम देखें तो सम ट्राइब्स जैसे कि पंजाब में लोहानीज, ये ओवरलैंड ट्रेड में इंगेज थे इंडिया और अफगानिस्तान के बीच। इस तरीके से टाउन कंट्री ट्रेड जो कि पंजाब के अंतर्गत ही थे, इनमें भी ट्रेडिंग की जा रही थी। कुछ फैक्टर्स की अगर हम बात करें तो जैसे हमने विलेज कम्युनिटी के अंदर देखा था कि किस तरीके से एक हेडमैन होता था, बिग मैन जिसे कहा जा सकता है, उसी तरीके से ट्राइब्स के भी चिफ्टेंस होते थे। चिफ्टेंस मतलब आप कह लें एक तरीके से मुखिया, सरदार, इस तरीके से हम कह सकते हैं। बहुत सारे जो ट्राइबल चीफ्स हैं ये जमींदार बन जाते हैं और कुछ जो हैं ये राजा भी बनते हैं और इन्हें इसलिए एक आर्मी बिल्डअप करने की ज़रूरत पड़ती है और ये उन लोगों को भी, अ, रिक्रूट करते हैं जो इनके लीनिएज ग्रुप से होते हैं और एक तरीके से फ्रेटर्निटी भी डिमांड की जाती है मिलिट्री सर्विस प्रोवाइड करने के लिए।
सिंध रीजन में अगर हम ट्राइब्स को देखें तो इनमें काफ़ी बड़ी केवलरी थी, सिक्स थाउजेंड से लेकर सेवन सिक्स थाउजेंड की केवलरी थी, यानी घुड़सवार थे, सात हज़ार की इन्फेंट्री थी, यानी पैदल सैनिक थे, तो एक काफ़ी बड़ी आर्मी देखने को मिलती है। इसी तरीके से अगर हम असम में देखें तो जो अहोम किंग्स हैं और इनके जो पाइक्स हैं, पाइक्स का मतलब एक वर्ड में अगर हम कहें तो सोल्जर्स, मिलिट्री सोल्जर्स और people who oblige to render military service in exchange for land, तो लैंड के बदले में जो मिलिट्री सर्विस करते हैं, देते थे, उन्हें पाइक्स कहा जाता था और इन इनमें भी काफ़ी बड़ी संख्या देखने को मिलती थी पाइक्स की। इसी तरीके से जो वाइल्ड एलिफेंट का कैप्चर है इसे एक रॉयल मोनोपोली के रूप में डिक्लेयर किया गया अहम किंग्स के द्वारा। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात मैं शेयर कर दूं। देखिए जो सीडीएस का पेपर हुआ है रिसेंटली, उसके हमने हिस्ट्री क्वेश्चंस को कवर कर लिया है और कल या बहुत ही जल्दी हम या कल ही मोस्ट प्रोबेबली ज्योग्राफी के क्वेश्चंस की एनालिसिस करेंगे। और ज्योग्राफी के सवाल एनसीईआरटी बेस्ड हैं, ऑलमोस्ट सारे ही सवाल एनसीईआरटी से आए हैं और जैसा कि हमने पिछले चार पाँच सालों में जितने भी पेपर्स हुए उनको कवर किया है, उस तरीके से हम इस पेपर को भी कंप्लीट करेंगे। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आपने प्लेलिस्ट नहीं विजिट करी है तो ज़रूर करिए। और मेरे साइड से तो यही सजेशन रहती है कि पेपर किसी भी, किसी भी पैटर्न का आता हो वो एन सी ई आर टीज़ और पी वाई क्यू बेस्ड ही होता है। तो इन दोनों पे आपको पकड़ बना करके चलनी है। PYQs पे लोग कम टाइम देते हैं, इसका एक रीज़न ये भी होता है कि बहुत अच्छे से क्लैरिटी नहीं होती, केवल क्वेश्चन आंसर पढ़ते हैं। तो ये तरीका नहीं है, एक टॉपिक एक क्वेश्चन जब आप पढ़ें तो पूरे टॉपिक के बारे में आपको उसी टाइम पढ़ना है जो कि मैंने वीडियोज़ में करवाया है, तो इसे अच्छे से करें। और एन सी ई आर टीज़ के लिए देखिए ज्योग्राफी तो मैंने पढ़ाई दी है अलेवेंथ की, और इसमें एक दो चैप्टर बचे हुए हैं फिजिकल वाले में, तो जैसे ही ये सीरीज़ इसका लास्ट चैप्टर कंप्लीट होता है उसके बाद हम Physical Geography को कंप्लीट कर लेंगे। और इसी तरीके से ह्यूमन ज्योग्राफी है तो उससे भी स्टार्ट कर देंगे। इसके अलावा हिस्ट्री तो बहुत कुछ मैंने पढ़ाया है, एक तो हमारी टॉपिक वाइज सीरीज़ है जिसमें मैंने खुद ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को सेलेक्ट करके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ कवर किया है। और इसके अलावा अभी हम जो Themes NCERT को कवर कर रहे हैं ये इसका दूसरा पार्ट है जिसका लास्ट चैप्टर होने वाला रहेगा। तो इस तरीके से हम हिस्ट्री में भी कवर कर लेंगे। और पॉलिटी के लिए भी हमने काफ़ी कुछ कवर किया है और रेफरेंस हमने लिया है लक्ष्मीकांत और कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स का, और हर चैप्टर के साथ में हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को जरूर किया है। तो देखिए जैसे मान लीजिए अगर आप फंडामेंटल राइट्स पढ़ें तो इसके साथ ही एटलीस्ट पचास साठ जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो आपको ज़रूर कवर करने हैं। इससे काफ़ी कुछ क्लैरिटी मिलेगी और आपका कभी क्वेश्चन गलत नहीं होगा इतने सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने के बाद। सो now continue करते हैं। अब देखिए ट्रांजिशन पीरियड की बात करते हैं तो एक जो हमारी ट्राइबल सिस्टम रही और दूसरा जो मोनार्कियल सिस्टम रहा, इनके बीच में जो ट्रांजिशन है ये ट्रांजिशन बहुत पहले ही शुरू हो गया था, लेकिन ये सिक्सटीन सेंचुरी में जा कर के डेवलप होता है। अब इस ट्रांजिशन का क्या मतलब है, देखिए ट्राइबल अगर हम देखें जो ट्राइबल सिस्टम है इनमें किस तरीके से सिस्टम था, इनमें ये था कि जनरली ग्रुप रूलिंग देखी जाती थी, बट मोनार्कियल सिस्टम में ये जो ट्रांजिशन वाला पीरियड है ये सिक्सटीन सेंचुरी में देख, देखने को मिलने लगा, जिसमें कि एक पर्टिकुलर पर्सन को मोनार्की के बेसिस पे और हेरिडिटरी राइट्स मिलने लगे। इसी तरीके से जो आईने अकबरी है उसके ऑब्जर्वेशन के अकॉर्डिंग भी हम देख सकते हैं ट्राइबल किंगडम में नॉर्थ, नॉर्थ ईस्ट के अंदर कि वॉर एक कॉमन अकरेंस था, यानी वॉर बहुत ही कॉमनली था। और इसके अलावा जैसे अगर कोच किंग्स की बात करें तो इन्होंने बहुत सारे नेबरिंग ट्राइब को ट्राइब से युद्ध करके उन्हें सब्जुगेट कर लिया था सिक्सटीन्थ और सेवनटीन सेंचुरी में। कुछ कल्चरल इन्फ्लुएंसेस भी देखने को मिले फॉरेस्ट वाले जोन्स में, और ऑब्वियसली ये कल्चरल इन्फ्लुएंसेस हर सेक्टर में फैल रहे थे और हर एरियाज में देखने को मिल रहे थे। जैसे कुछ हिस्टोरियंस ने सजेस्ट किया है कि जो सूफी सेंट्स थे जिन्हें पीर कहा जाता है, इन्होंने एक मेजर रोल प्ले किया in slow acceptance of Islam among agriculture communities जो कि न्यूली कॉलोनाइज्ड प्लेसेस में इमर्ज कर रहे थे। दोस्तों हमने बहुत कुछ डिस्कस करा, जो सिक्सटीन सेंचुरी वाला, सिक्सटीन सेवनटीन, सेवनटीन सेंचुरी वाला टाइम पीरियड है, उसके संदर्भ में, और इसमें अगर हम ज़मींदार के बारे में डिस्कशन नहीं करें तो ये हमारा डिस्कशन अधूरा रहेगा। तो जब हम एग्रेरियन सोसाइटी की बात करें मुगल इंडिया में तो इसमें हम ज़मींदार्स की भी बात करेंगे, और क्योंकि ये बहुत ही पावरफुल एक तरीके से देखने को मिलेगा। जैसे अगर यहाँ पे हम देखें तो ज़मींदार जो, जो कि लैंडेड प्रोप्राइटर्स थे, इन्हें काफ़ी सारे सर्टेन सोशल और इकोनॉमिक प्रिविलेजेस भी मिलते थे, बिकॉज रूरल सोसाइटी में इनका जो ओहदा है, जो स्टेटस है, ये सुपीरियर होता था। अब देखिए कौन कौन से फैक्टर थे। पहला फैक्टर था कास्ट। कास्ट में अगर हम देखें तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर था जो कि एलिवेटेड स्टेटस दिखाता था ज़मींदार्स को। इसके अलावा दूसरा फैक्टर था कि कुछ सर्टेन सर्विसेज जो कि खिदमत कहा जाता है, ये स्टेट के साथ ये रखते थे। तो खिदमत आज भी ये वर्ड यूज होता है ना, उसी तरीके से ये खिदमत अपने स्टेट के लिए रखते थे। इसके अलावा ज़मींदार के पास, ज़मींदार के पास एक्सटेंसिव पर्सनल लैंड्स भी होते थे जिन्हें मिल्कियत कहा जाता था। अब मिल्कियत वर्ड किससे बना है? मालिकाना हक से, राइट। मालिकाना से मिल्कियत, मालिकियत जो कहते हैं ना, उसी से बना है। तो इसका मतलब यही है सिंपल सा कि मालिकियत ज़मीनें वो ज़मीनें होती हैं जो कि ज़मींदार के प्राइवेट यूज़ के लिए कल्टीवेट की जाती थी। ऐसे आप याद रखिएगा कि इन पे ज़मींदार का मालिकाना हक है, इसलिए मिल्कियत ज़मीनें हैं, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। मिल्कियत लैंड इस तरीके से चार मैच करने दिया जाता है और डायरेक्ट भी पूछा जाता है, तो ध्यान रखिएगा। तो जनरली ये जो कल्टीवेशन करते हैं मिल्कियत ज़मीनों पे, इनमें सर्वाइल लेबर या फिर एक तरीके से कह लें कि जो लेबर हैं उनकी मदद ली जाती थी, श्रमिकों की मदद। इसके अलावा ज़मींदार सेल कर सकते थे, बिकीत कर सकते थे या मोर्टगेज भी कर सकते थे इन ज़मीनों को, और ऑब्वियसली इन पे इनका मालिकाना हक है तो ये जैसे चाहे ज़मीनों का वैसे यूटिलाइजेशन कर सकते थे। इसके अलावा ज़मींदार को पावर कहाँ से मिलती थी? तो एक तरीके से ऑब्वियसली ये एक रेवेन्यू कलेक्ट कर रहे हैं स्टेट के बिहाफ में, तो यहाँ से तो इनको पावर स्टेट के साथ ही डिराइव्ड है। इसके अलावा क्या है कि फाइनेंशियली ये कंपेंसेट कर रहे हैं तो स्टेट इन्हें डेफिनेटली सपोर्ट प्रदान करेगा, क्योंकि स्टेट के लिए तो ये एक तरीके से एसेट बन गए ना, यहाँ से ये पैसे कलेक्ट करके स्टेट के पास ही जा रहे हैं।
तो ये तो पहला हो गया। दूसरा ये कि मिलिट्री रिसोर्सेज जो हैं उन पे भी उन पे भी ज़मींदारों का हक था और ज़्यादातर ज़मींदारों के पास, इवन आप कह लो ऑलमोस्ट सभी ज़मींदारों के पास किलाचा होते थे। किलाचा वर्ड अगेन किला से बना है, यानी फोर्ट से बना है, फोर्ट्रेसेस यानी किलाचा। और इनमें इनकी आर्म्ड कंटिंजेंट रहती थी और इनमें हर तरह के आपको सैनिक देखने को मिलेंगे, कैवेलरी, आर्टिलरी, इन्फेंट्री, हर तरीके के सैनिक थे। तो ऑब्वियसली इनके पास फिर काफ़ी पावर हो गई। अगर कोई इनसे मिसबिहेव करता है या फिर अगर हम देखें तो एक्चुअली इनके पास पावर है क्योंकि इनके पास आर्म्ड कंटिंजेंट है। तो यहाँ पे ये डाटा पढ़िए, आइन के अकॉर्डिंग क्या है कि जो कंबाइंड मिलिट्री स्ट्रेंथ थी जमींदार की मुगल इंडिया के दौरान, ये तीन लाख चौरासी हज़ार कैवेलरी थी और ये लगभग बयालीस हज़ार के समथिंग इन्फेंट्री थी और अठारह सौ तिरसठ एलिफेंट्स थे, बयालीस सौ साठ कैनन्स थे, कैनन्स होते हैं ना जो तोप वगैरह होते हैं, और पैंतालीस सौ जो हैं ये बोट्स थी। तो काफ़ी बड़ी ये एक तरीके से पैरेलल आर्मी ही हो गई, तो किंग की अलग आर्मी है और ये अलग से आर्मी मेंटेन करके चल रहे हैं। तो इस वजह से ज़मींदार यहाँ से भी हम कह सकते हैं काफ़ी ज़्यादा पावरफुल थे। तो अगर हम इन चीज़ों को एक पिरामिड के रूप में देखें तो ज़मींदार नैरो अपेक्स को कंस्टिट्यूट करते हैं। अबुल फजल के अकाउंट्स ये भी इंडिकेट करते हैं कि जो अपर कास्ट हैं, ब्राह्मण, राजपूत, these combined had already establish firm control over rural society, यानी ग्रामीण सोसाइटी में इनका ऑलरेडी फर्म एस्टेब्लिशमेंट था। इसके अलावा ये भी रिफ्लेक्ट करते हैं कि एक फेयरली लार्ज रिप्रेजेंटेशन जो है सो कॉल्ड इंटरमीडिएट कास्ट का भी रहा होगा। कंटेम्पररी डॉक्यूमेंट्स ये भी इंप्रेशन देते हैं कि जो कंक्वेस्ट है ये ओरिजिन रहा होगा कुछ ज़मींदारों का, लेकिन यह भी माना जाता है कि जो डिस्पोजिशन हुआ वीकर पीपल का एक पावरफुल मिलिट्री चिफ्टेन के द्वारा, ये ज़मींदारी एक्सपेंड करने का तरीका रहा होगा। लेकिन ऐसा कहना भी मुश्किल है because state क्यों ही अलाउ करेगा ज़मींदार को इतनी ज़्यादा पावर कि वो काफ़ी सारे वीकर लोगों को डिस्पोजेज कर रहे हैं। तो ये चीज़ें कॉन्ट्राडिक्टरी हैं आपस में। स्लो प्रोसेस भी देखने को मिलता है ज़मींदारी कंसोलिडेशन का, यानी जो ज़मींदारी सिस्टम के अंदर ज़मीनें हैं उनका डेफिनेटली वो बढ़ती गई। इसके अलावा यह भी डॉक्यूमेंट किया गया सोर्सेज में कि जो कॉलोनाइजेशन हुआ न्यू लैंड्स का, जैसे राइट्स का ट्रांसफ़र हुआ या स्टेट के ऑर्डर के द्वारा या चीज़ें खरीदी भी गई ज़मींदार के द्वारा, तो इस तरीके से जो लैंड है ये इनकी बढ़ी। इसके अलावा यह भी प्रोसेस रहा कि जो परमिट किया गया लोगों के द्वारा कि जो लोअर कास्ट पीपल हैं ये एंटर कर सकते हैं इनटू द रैंक ऑफ जमींदार। क्यों? क्योंकि जमींदारों जमींदारी को बेचा जा सकता था, खरीदा जा सकता था उस पीरियड में। तो इस तरीके से यह भी एक रीज़न रहा होगा। इसके अलावा और भी कुछ कॉम्बिनेशन ऑफ फैक्टर्स देखने को मिलते हैं, जैसे क्लैन या लीनियज बेस्ड जमींदारी में कंसोलिडेशन हुआ। For example, the Rajput and Jats adopted these strategies to consolidate their control over vast swaths of territory in northern India. यानी जो राजपूत और जाट्स हैं इन्होंने अडॉप्ट किया उन स्ट्रेटजीज को जिससे ये अपना कंट्रोल कंसोलिडेट कर सके जो नॉर्दर्न इंडिया की टेरिटरीज में। इस तरीके से जो पीजेंट पेस्टोरलिस्ट हैं, जैसे सदगोप्स की बात की जा रही है, इन्होंने पावरफुल जमींदारी को कंस्टिट्यूट किया सेंट्रल और साउथ वेस्टर्न बंगाल में।
जो बाइंग और सेलिंग हो रही थी ज़मींदारी की, इससे मोनेटाइजेशन का प्रोसेस काफ़ी फास्ट हुआ कंट्री साइड में, यानी लोगों के हाथ में पैसे बढ़े। और इसके अलावा जो ज़मींदार से इन्होंने जो अपनी मिल्कियत लैंड्स हैं उनके प्रोड्यूस को भी सेल करना शुरू किया, यानी जो इनकी खुद की ज़मीनें हैं उनसे जो प्रोड्यूस निकल रहा है उन्हें ये सेल करते थे। इसके अलावा यह भी एविडेंस मिलता है कि ज़मींदार जो हैं ये हाट यानी स्टेब्लिश मार्केट को सेटअप करते थे ताकि जो किसान है वो यहाँ पर अपने प्रोड्यूस को आकर के बेच सकें। इसके अलावा यह भी मुश्किल है कहना कि ज़मींदार से एक एक्सप्लोइटेटिव क्लास रहा होगा, बिकॉज जिस तरीके से पीजेंट्री के साथ इनके रिलेशनशिप देखने को मिलते हैं वो एक रेसिप्रोसिटी का रिलेशनशिप है, यानी किसानों से भी काफ़ी ज़्यादा ज़मींदार का आपस में फ़ायदा जुड़ा हुआ है, बिकॉज दोनों चीज़ें एक तरीके से रेसिप्रोकल हैं। भक्ति सेंट्स के अकॉर्डिंग हम देखें तो इन्होंने ऑब्वियसली कास्ट बेस्ड सोसाइटी को कंडेम किया है और किसी भी तरह के जो ऑपरेशंस हैं यानी जो शोषण हुए हैं उन्हें भी डेफिनेटली कंडेम किया है और ज़मींदार्स को ये एक्सप्लोइटर्स के रूप में नहीं दिखाते हैं। और जब भी नॉर्दर्न इंडिया में एग्रेरियन अपराइजिंग्स हुई हैं सेवनटीन सेंचुरी में तो ज़मींदार्स को पीजेंट्री का सपोर्ट भी मिला है in the in their struggle against the state. तो ये बड़ी ही यूनिक बात है, क्योंकि अगर आप इस ज़मींदारी सिस्टम को जो कि मुगल पीरियड में एग्जिस्ट करती है उसे कंपेयर करते हैं सौ डेढ़ सौ सालों के बाद की ज़मींदारी सिस्टम के साथ, एटीन एटीज़ का एक रिवोल्ट आपको याद होगा, रिवोल्ट नहीं एक्चुअली ये डेक्कन रायोट्स, तो इसमें भी अगर हम देखें तो ज़मींदार्स के खिलाफ स्ट्रगल था, राइट, लोगों का, लेकिन यहाँ पे उल्टा देखने को मिल रहा है और ये बड़ी ही यूनिक बात है। बहुत लोग कंफ्यूज करते हैं दोनों ज़मींदारी सिस्टम को एक जैसा सोचते हैं, एक जैसा नहीं, काफ़ी सारे डिफरेंसेस थे मुगल पीरियड की ज़मींदारी के टाइम पे और कंपनी यानी ईस्ट इंडिया कंपनी की ज़मींदारी सिस्टम के टाइम पे। ईस्ट इंडिया कंपनी के टाइम पे ये एक तरीके से ऑपरेसिव क्लास के रूप में देखी जाती थी, जबकि जो मुगल पीरियड का टाइम है इन्हें तो एक तरीके से आ, कह लें आप ऑफिसर्स के रूप में देखा जाता था जो कि अपना काम कर रहे हैं। और यही रीज़न है कि एक्सप्लोइटेटिव ना ही होने के कारण पीजेंट्स का सपोर्ट भी मिलता था। दोस्तों ये क्वेश्चन CDS 2016 का है, बहुत ही ध्यान से अटेम्प्ट करिएगा। दो स्टेटमेंट है आपके पास और ये क्वेश्चन मैं समझा देता हूँ। देखिए पहला स्टेटमेंट ये है कि ज़मींदार जो हैं ये एक एक्सप्लोइटेटिव क्लास थे मुगल इंडिया में, और दूसरा स्टेटमेंट ये है कि ज़मींदार को जनरली सपोर्ट मिलता था पीजेंट्री का लार्ज नंबर में जब भी कोई अपराइजिंग वगैरह देखने को मिलती थी नॉर्दर्न इंडिया में, और ये टाइम पीरियड है सेवनटीन सेंचुरी का। और ऑप्शंस हमारे पास किस तरीके से हैं, क्या दोनों स्टेटमेंट जो हैं ये करेक्ट हैं और ये स्टेटमेंट टू जो है ये करेक्टली एक्सप्लेन कर रहा है या नहीं, तो इस बात पे भी ध्यान दीजिएगा कि स्टेटमेंट वन की एक्सप्लेनेशन है या नहीं स्टेटमेंट टू, और ये चार ऑप्शन हैं। सो उम्मीद है आपने क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लिया होगा ना। देखिए अभी हमने क्या पढ़ा, although there can be little doubt that zamindars were an exploitative class, यानी इसमें डाउट है वाली बात है और ये हम कंफर्मिटी के साथ नहीं कह सकते कि जमींदार से एक एक्सप्लोइटेटिव क्लास रहा होगा। क्यों? क्योंकि इनका जो रिलेशन है पीजेंट्री के साथ ये रेसिप्रोसिटी का देखने को मिलता है। इसी के साथ ही हमने ये भी पढ़ा, ये वाला पार्ट देखिए, कि जो large number of agrarian uprising है इनमें सपोर्ट मिला जमींदार्स को, किसानों का। और क्या इसका रीजन रहा होगा? ऑब्वियसली इसका रीजन रहा होगा कि ये इतने एक्सप्लोइटेटिव नहीं थे। और लेकिन हम आगे के टाइम पीरियड में जा करके देखेंगे, स्पेशली कंपनी रूल के टाइम पे, तो उसमें वही एक इंपॉर्टेंट फैक्टर रहा कि वहाँ पे जो ज़मींदार रहे उन्होंने जो मुनाफा कमाया उसे वो वापस लैंड पर इन्वेस्ट नहीं करते थे और अपने फ़ायदे के लिए जनरली वर्क करते हुए दिखते हैं। तो इन क्वेश्चंस को करने के बाद बहुत अच्छे से आपको आइडिया लग रहा होगा कि हाँ इन चीज़ों से भी सवाल बनते हैं। तो अंडरस्टैंडिंग बनाइए, ये चीज़ें याद करने वाली हैं ही नहीं। अगर आप अंडरस्टैंडिंग बना करके चलेंगे तो काफ़ी आसानी से फिर आप ऐसे क्वेश्चंस कर सकते हैं। अब बहुत ही जल्द हम डिस्कस करेंगे लैंड रेवेन्यू सिस्टम के बारे में, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा। सो हिस्ट्री के लिए मैं प्लेलिस्ट अपडेट कर दे रहा हूँ, वहाँ से आप जा कर के बाकी वीडियोस को भी देख लें। और सिक्स सेवन एट की हिस्ट्री भी मैंने कंप्लीट पढ़ा दी है, इसकी प्लेलिस्ट ऑलरेडी अपडेटेड है, इसे भी आप देख सकते हैं, because her chapter के साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और कुछ सवाल तो ऐसे हैं तो केवल सेवन्थ की NCERT में है, यूपीएससी सिविल सर्विस में क्वेश्चन भी आया है और किसी जनरल सोर्सेज में नहीं देखने को मिलते, तो वैसे क्वेश्चन आपको नहीं स्किप करने हैं, उनके बारे में क्लैरिटी रखनी है। अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। जय हिंद।